हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ Mj. फ्रेंड्स, अभी जो कमेंट आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये कमेंट मुझे कल की वीडियो पे आई है और मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि ये कमेंट कोई मैच्योर आदमी ने नहीं की है, एक छोटे बच्चे ने की है। अब मैं ये कमेंट आपको क्यों डिस्प्ले करा रहा हूँ, आपको क्यों बता रहा हूँ? अब जैसे कि फ्रेंड्स ये कमेंट में लिखा हुआ है कि मैं जैसे कि आपको बताता हूँ, कुछ टिप्स बताता हूँ, केयर बताता हूँ प्लांट्स की, तो फिर आपके प्लांट्स क्यों ऐसे रहते हैं अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हो। तो एक्चुअली मेन चीज़ क्या होती है, हमारे जो यूथ है आजकल के, जो जनरेशन है, जो नॉलेज लेना चाहते हैं गार्डनिंग से रिलेटेड, तो उनको बहुत ही ज़्यादा शॉर्टकट में नॉलेज चाहिए। वो पूरी इन्फॉर्मेशन जानते नहीं है, वो पूरी इन्फॉर्मेशन लेना नहीं चाहते, या तो उतनी आलस आ जाती है उनमें कि वो पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर नहीं करते। और अगर आप पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर नहीं करते तो बाद में आप कुछ ऐसा उल्टा सीधा ही बोल देते हो। तो कल की ये जो कमेंट आप देख रहे हो उसमें भी सेम चीज़ है, मैं उसमें किसी की गलती नहीं बोलूँगा। लेकिन अगर आप इन्फॉर्मेशन, अगर आप नॉलेज जानना चाहते हो कि मैं वीडियो में क्या बता रहा हूँ, तो आप पूरी वीडियो देखिए। अब कल की वीडियो जो थी मेरी, वो उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जो बायो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करता हूँ उसकी वजह से मेरे प्लांट्स के ऊपर किसी भी टाइप के पेस्ट और फंगस या मानसून की सीज़न में नहीं लगे, ठीक है, नहीं लगे। लेकिन कमेंट आई है कि आप बता रहे हो तो आपके प्लांट्स क्यों डैमेज है, क्यों ख़राब है। तो कल जो मैंने आपको प्लांट्स बताए थे वो ख़राब थे क्या डैमेज थे? तो वो पहली चीज़ है। अब मैं भी उनकी जो कमेंट है वो मेरी पिछली वीडियो से रिलेटेड थी, जिसके अंदर मैंने अपने हाइबिस्कस को बताया था जो ओवर वाटरिंग से इश्यू में आ गया, लो वाटरिंग से इश्यू में आ गया था। तो उसके अंदर भी फ्रेंड्स मैंने बताया था कि क्यों वो रीज़न से हुआ। अब जो भी फ्रेंड्स मैं पर्सनली एक्सपीरियंस करता हूँ वो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और उसका सॉल्यूशन बताता हूँ, सिर्फ शेयर नहीं करता, उसका सॉल्यूशन बताता हूँ, प्लांट का अपडेट भी देता हूँ कि किस हिसाब से हमें ऐसे प्लांट को ट्रीट करना चाहिए। अब ची-, एक चीज़ है फ्रेंड्स कि अगर आप अपने गार्डनिंग करते हो तो आप पर्टिकुलर कोई भी एक ट्रीटमेंट देते हो प्लांट के ऊपर, तो ये ज़रूरी नहीं कि वो ट्रीटमेंट देते हो तो लाइफ लॉन्ग आपके प्लांट के ऊपर किसी भी टाइप की प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये गार्डनिंग क्या आपकी लाइफ में भी daily each and every second आपको प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ेगा और वो प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लाना पड़ेगा। अगर आप एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाओगे तो बाद में दूसरी प्रॉब्लम खड़ी होने ही वाली है। ये है कुदरत का नियम।
समझ लीजिए जो भी छोटे बच्चे ये देख रहे हैं तो समझ लीजिए कि ये है कुदरत का नियम। अगर आप अपने गार्डनिंग में भी कोई चीज़ करते हो, अगर आप अपने प्लांट्स की केयर करते हो, अगर आपने एक पर्टिकुलर ट्रीटमेंट की है तो समझ जाओ कि ये चीज़ से तो आपके प्लांट बाहर निकल गए हैं तो आपको, आपके प्लांट को और कोई चुनौती का सामना करना पड़ेगा और उसका सॉल्यूशन आपको लाना पड़ेगा। तो ये होती है गार्डनिंग, ये होती है लाइफ। आप कोई भी चीज़ में चले जाओ, आप अपना बिजनेस करो, जॉब करो, गार्डनिंग करो, या तो अपनी लाइफ में जो आपकी पर्सनल लाइफ वगैरह है, सब में यही चीज़ आपको फेस करनी पड़ेगी। आप एक चीज़ का सॉल्यूशन लाओगे तो दूसरी चीज़ खड़ी होने ही वाली है। तो मेरे गार्डनिंग में फ्रेंड्स ऐसा ही होता है, मेरे क्या हर एक गार्डनर्स के लाइफ में ऐसा ही होता है। अगर वो एक पर्टिकुलर चीज़ का सॉल्यूशन लाते हैं तो दूसरी चीज़ खड़ी होती ही है। अब मैंने कल वीडियो बनाई थी बायो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स के ऊपर, जिसकी वजह से मेरे प्लांट्स के ऊपर पेस्ट नहीं आए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि अब मेरे प्लांट लाइफ लॉन्ग बहुत अच्छे हो जाएंगे। मे बी एक महीने डेढ़ महीने के बाद पता नहीं क्या होगा, जो भी होगा उसका सोल्यूशन लाना हमें पड़ेगा। तो बस ये सिंपल चीज़ है जो अभी मैंने आपको बताई है। जिसको समझ में आए वो समझे, अगर जिसको समझ में नहीं आए उसको भगवान समझाए। तो आज का वीडियो का टॉपिक ये रहेगा स्प्रेयर, क्योंकि कल जो कमेंट मुझे मिली है वीडियो में, वो मोस्टली जो कमेंट मिली है वो स्प्रेयर से रिलेटेड मिली है कि मैं कौन सा स्प्रेयर यूज़ करता हूँ। अब मैंने फ्रेंड्स बहुत ही अलग अलग टाइप के स्प्रेयर यूज़ किए हैं। मैंने 20 लीटर वाला स्प्रेयर भी यूज़ किया है, मैंने 8 लीटर वाला स्प्रेयर भी यूज़ किया है, लेकिन अभी जो मैंने स्प्रेयर बनाया है वो मैंने खुद बनाया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो मेरे पुराना जो स्प्रेयर था उसके अंदर से जुगाड़ करके फ्रेंड्स मैंने एक एवरेज समझ लीजिए, अगर मैं एक 15-20 लीटर का स्प्रेयर लेने जाऊंगा तो मुझे 2000 या तो 1500 के आसपास मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स ये जो स्प्रेयर है, ये स्प्रेयर मुझे 800-900 रुपये के आसपास पड़ चुका है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे रहा है। अगर मैं वो मार्केट से स्प्रेयर लाऊंगा उससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है इसमें। तो मैं आपको दिखा देता हूं कि किस हिसाब से मैंने वो स्प्रेयर को रेडी किया है। तो जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये है मेरी आ, मेरा स्प्रेयर। अब ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये एक 12 वोल्ट की मोटर है और 12 वोल्ट की जो मोटर है उसको उसके साथ ये पाइप लगा हुआ है। और ये जो पाइप है, ये पाइप हमारे जो स्प्रेयर रहते हैं, जो मेरे पास जो पुराना स्प्रेयर रहता है उसमें से फ्रेंड्स मैंने ये पाइप को कट कर दिया था। ये जो देख रहे हैं यहाँ से मैंने पाइप को कट कर दिया था और यहाँ पे बीच में मैंने एक कनेक्टर लगाया हुआ है और कनेक्ट करके दोनों साइड मैंने उसको क्लैंप के द्वारा अच्छी तरह कस दिया है।
और यहाँ पे जो पाइप देख रहे हैं मोटर के, ये इनपुट का पाइप है और ये पाइप जाता है सीधा पानी के अंदर, यानी कि जो भी आप फर्टिलाइज़र या तो इंसेक्टिसाइड या तो फंगीसाइड जो भी बनाते हो, वो बकेट के अंदर बनाते हो, वो पाइप सीधा जाएगा बकेट के अंदर और यहाँ से पानी ये मोटर खींचेगा और यहाँ से पानी वो रिलीज़ करेगा और हम यहाँ से प्रेस करेंगे तो सीधा पानी स्प्रे हमारे यहाँ पे आएगा। हिसाब का फ्रेंड्स जुगाड़ मैंने बनाया है। अब ये थोड़ा सा लॉन्ग लास्टिंग है। अगर आप स्प्रेयर वगैरह लाओगे तो वो थोड़े से टेम्पररी बेसिस पे अबाउट एक साल, डेढ़ साल तक चलेंगे, लेकिन ये जो मोटर है, ये लंबे टाइम तक आपको जवाब दे सकती है। अब यहाँ पे जैसे कि देख रहे हो, ये एक 12 वोल्ट की मोटर है। ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये एक 12 वोल्ट की मोटर है। तो 12 वोल्ट से ज़्यादा पावरफुल मोटर मत लीजिए 12 वोल्ट की मोटर आराम से चल जाएगी। अब ये जो 12 वोल्ट की मोटर है फ्रेंड्स, ये सीधा आपके प्लग के अंदर इसका कनेक्शन नहीं जाएगा। जैसे कि देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने एक प्लग लगाया हुआ है। तो सीधा डायरेक्ट कनेक्शन उसके अंदर मत दीजिएगा, नहीं तो ये मोटर जल जाएगी। आपको एक Adapter लेना है। ये जो देख रहे हैं, ये Adapter है, जो आपको कोई भी इलेक्ट्रिकल शॉप से मिल जाएगा ये Adapter. अगर आपके पास Adapter नहीं हो तो बाद में ये बैटरी के द्वारा ये चल पाएगी। तो आपको एक बैटरी लेनी पड़ेगी, बैटरी के साथ आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। लेकिन मैं बैटरी वाला आ, मुझे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगा, इसलिए फ्रेंड्स मैंने ये Adapter लिया है। और ये Adapter के साथ ये जो वायर लगा हुआ है, ये जो देख रहे हैं ये वायर है, ये मोटर का वायर है। जैसे कि ये जो देख रहे हो ये मोटर का वायर है और ये जो वायर है ये Adapter का वायर है। तो दोनों को फ्रेंड्स मैंने जोड़ दिया है, ये पिन है उसकी, तो ये पिन के द्वारा फ्रेंड्स मैंने दोनों को जोड़ दिया है। और बाद में जो Adapter का जो प्लग है, Adapter का प्लग मैंने सीधा ये डायरेक्ट कनेक्शन में दे दिया है। यहाँ से मैं स्विच चालू करूँगा तो बाद में स्प्रे चालू हो जाएगा। अब मैं इसकी स्विच ऑन करता हूँ। जैसे कि देख रहे हैं मैंने यहाँ से कवर किया हुआ है क्योंकि बारिश का सीज़न चल रहा है तो कोई भी रिस्क लेना नहीं है हमें। तो यहाँ से मैंने स्विच को ऑन किया। स्विच ऑन करने से हमारी मोटर स्टार्ट हो गई। यहाँ से पानी खींचना इसने स्टार्ट कर दिया और ये पाइप के द्वारा हमारे स्प्रेयर में एक बहुत ही अच्छी फोर्सफुली ये स्प्रेयर चलना स्टार्ट हो जाएगा। और इसके अंदर जो ड्रॉपलेट्स निकल रही है, जैसे कि देख रहे हो बहुत ही बारीक ड्रॉपलेट्स निकल रही है। और ऐसी ड्रॉपलेट्स अगर रहेगी तो बाद में आपके प्लांट के ऊपर बहुत ही कम पानी में आप अपने प्लांट को कवर कर सकते हैं इंसेक्टिसाइड, फंगीसाइड या तो फर्टिलाइजर्स को। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने ये स्प्रेयर बनाया हुआ है। जैसे कि देख रहे हो इसका फोर्स देखिए कितना अच्छा फोर्स आ रहा है। अगर आप नॉर्मल स्प्रेयर लोगे तो इतना अच्छा फोर्स नहीं आएगा। जैसे कि देख रहे हो प्लांट के ऊपर से पानी भी टपकने लगा। तो ये बहुत ही अच्छा और इफ़ेक्टिव स्प्रेयर है जो मैंने खुद रेडी किया है, क्योंकि मैं बहुत बार परेशान हो गया हूँ ये स्प्रेयर्स से, क्योंकि ये स्प्रेयर लंबे टाइम तक चलते नहीं हैं और अगर चलते भी हैं तो बाद में ये जो फोर्स है वो वो कुछ ऐसे आता नहीं है। हमें बाद में स्प्रेयर को उठाना पड़ता है। जो आठ लीटर का जो स्प्रेयर आता है, वो आठ लीटर के स्प्रेयर को हमें उठाना पड़ता है। इसको बंद कर देता हूँ अभी। तो जो आठ लीटर का जो स्प्रेयर आता है और पंद्रह बीस लीटर का स्प्रेयर आता है, उसको उठाना पड़ता है या तो पीछे लटकाना पड़ता है। तो हैवी वेट लेके फ्रेंड्स हमें पूरे गार्डन में घूमना पड़ता है। तो उससे हमारी बैक प्रॉब्लम हो सकती है, हमें शोल्डर की प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं अपने गार्डनिंग को अभी धीरे धीरे करके इजी बनाना मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। ये ड्रिप इरिगेशन लगाने का भी रीज़न यही है कि मैं धीरे धीरे करके इजी बनाना चाहता हूँ। जो मैंने पाइप वगैरह लगाया है वो भी यही कारण से है। और ये जो मैंने स्प्रेयर भी बनाया है, ये स्प्रेयर भी मैंने खुद को फ्रेंड्स आराम देने के लिए हमें ज़्यादा ज़्यादा खुद को अभी खुद के ऊपर किसी भी टाइप का लोड नहीं लेना है। इसीलिए फ्रेंड्स मैंने ये धीरे धीरे करके मैं अपने गार्डनिंग को थोड़ा थोड़ा ईजी बनाता जाता हूँ। तो ये जो स्प्रेयर में मैं आपको थोड़ा सा डीप में और बताऊंगा, जैसे कि देख रहे हो ये जो स्प्रेयर आपको मिलेगा ये अमेज़ोन से मिल जाएगा, या तो अगर आप लोकल मार्केट में भी ढूंढोगे तो ये 12 वॉट का आपको स्प्रेयर स्प्रेयर मिल जाएगा। दूसरी चीज़, ये जो पाइप अगर आप सिलेक्ट करते हो, ये जो पाइप देख रहे हो ये वन ऑफ द मोटा पाइप है जो इजीली प्रेस नहीं होता। ये हाई प्रेशर वगैरह प्रेशर से हम जो भी स्प्रे करते हैं वगैरह, उसके लिए ये पाइप बहुत यूज़फुल रहता है। अब मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे रहे फ्रेंड्स ये फाइव एम एम का H D S C pipe है। यहाँ पे जो देख रहे हैं कंपनी का नाम, और ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स पाँच एम एम का पाइप है ये। ये पूरी डिटेल्स अगर आप ले लोगे और अगर आप पाइप वाले के पास जाओगे तो आपको इजी रहेगा। तो ऐसा ही पाइप लेना है, ज़्यादा नरम पाइप मत लीजिए। ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स ये इनलेट का पाइप है, यानी कि यहाँ से पानी अंदर जाता है। ये जो पाइप है ये पाइप सॉफ्ट है। ऐसा पाइप अगर आप यहाँ पे लोगे तो बाद में ये पाइप आगे चल के फटने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो ऐसा हैवी पाइप लीजिएगा जो इजीली ना फटे। ये पाइप इनलेट का पाइप है तो इसमें फटने की प्रॉब्लम नहीं रहती। और दूसरी चीज़, जब भी आप ये मोटर चालू करते हो तो पाइप ऐसा नहीं रहना चाहिए, पाइप ऐसा रहेगा तो यहाँ पे पानी अटक जाएगा। तो सीधा रहना चाहिए पाइप, और सीधे होके हमें सीधा बकेट के अंदर इसको डाल देना है। और ये जो मोटर के ऊपर जो पाइप हम चढ़ाते हैं फ्रेंड्स, ये इजीली नहीं चढ़ेगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इसको गर्म करना पड़ेगा। ये जो पाइप है ये आप हल्के से इसको गर्म करिए। गर्म करने के बाद अगर आप ये मोटर के ऊपर चढ़ा दोगे तो इजीली चढ़ जाएगा। सेम तरीके से ये पाइप को भी अगर आप हल्के से गर्म करोगे, गर्म करने के बाद आप इजीली ये मोटर के ऊपर चढ़ा सकोगे।
और बाद में ये जो क्लैंप है, वो क्लैंप लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये मोटर के अंदर से प्रेशर आएगा। वो प्रेशर की वजह से फ्रेंड्स ये जो पाइप है वो फिर से रिवर्स बाहर निकल सकता है। तो इसीलिए आपको यहाँ पे क्लैंप लगाना है, यहाँ पे भी क्लैंप लगाना है। दूसरा क्लैंप आपको आपके जो स्प्रेयर के पाइप है उसके साथ भी लगा सकते हो, जैसे कि देख रहे हो। यहाँ पे भी फ्रेंड्स मैंने एक कनेक्टर लगाया हुआ है, फाइव एम एम का पाइप जॉइंट करने के लिए फ्रेंड्स हमें कनेक्टर लेना है, जो आप प्लम्बर की शॉप वगैरह से ले सकते हो। और उसके ऊपर भी फ्रेंड्स मैंने ये दो क्लैंप लगाया हुए हैं, क्योंकि प्रेशर ज़्यादा रहता है, प्रेशर होने की वजह से ये पाइप फिर से रिवर्स जा सकता है। अब दूसरी एक ऑप्शन आपके पास ये रहता है, अगर आपको ये नहीं यूज़ करना है तो बाद में मार्केट में या तो अमेज़ॉन पे डायरेक्ट स्प्रे nozzle मिलते हैं, जो डायरेक्ट ये पाइप के साथ ही आप कनेक्ट कर सकते हो। ये वाले पाइप के साथ ही आप कनेक्ट कर सकते हो, आपको ये पाइप लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो वो स्प्रे nozzle भी फ्रेंड्स डायरेक्ट ये पाइप के अंदर आप जोड़ दीजिए और आपका स्प्रेयर स्टार्ट हो जाएगा। तो ये स्प्रेयर फ्रेंड्स मैं यूज़ करता हूँ क्योंकि मैंने बहुत ही अलग अलग टाइप के स्प्रेयर यूज़ किए हैं, लेकिन इससे ज़्यादा कंफर्टेबल स्प्रेयर मुझे कोई भी नहीं लगा। तो ये है मेरी वीडियो स्प्रेयर से रिलेटेड। अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ तो प्लीज़ आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हो, TELEGRAM GROUP में मैसेज कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग और हैप्पी मानसून्स।